हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज हम मैथ्स का सेवेंथ क्लास का जो पेपर है, प्रैक्टिस पेपर, उसको सोल्व कर रहे हैं, सैम्पल पेपर को, जो कि डी ओ ई के द्वारा दिया गया है। इसका मतलब ये है कि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हो सकता है कि क्वेश्चन रिपीट भी हो, या फिर ये तो कंफर्म ही है कि ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का मैथ्स का पेपर। इसके अलावा बाकी सब्जेक्ट के भी क्लास सेवन्थ के पेपर बन चुके हैं, आप चाहें तो वहां से सॉल्व कर सकते हैं और एक रिवीजन ज़रूर लेके जाइएगा, आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखो ढाई घंटे का आपका पेपर है और सिक्सटी मार्क्स का आपका एग्जाम है। देखो इसमें क्या कहा गया, हम फटाफट क्वेश्चंस को रीड करते हैं कि टोटल अठारह क्वेश्चंस होंगे इसके अंदर, और कुछ क्वेश्चन जो खंड क्या है उसमें क्या है, तीन प्रश्न है, बहुविकल्पी है, केस स्टडीज है, सिक्स क्वेश्चन खंड ब में है, स में नौ प्रश्न है, और इसी तरह से पूरा पूरा क्या किया गया, कैलकुलेशन की गई। इसको अच्छे से आप रीड कर लीजिएगा। अब हम सिर्फ करते हैं क्वेश्चन आंसर। देखो क्या कहा गया है, हम हिंदी और इंग्लिश मीडियम के दोनों के ही क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे। सेक्शन ए में देखो क्या कहा गया है, बहुविकल्पी क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस है और हर एक क्वेश्चन का वन मार्क्स है। तो आइए देखो क्या कहा गया है, three is equal to zero बराबर है, three is equal to zero is equal to zero. तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तीन ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल होता है, the product of the three negative integers. देखो नेगेटिव इंटीजर्स को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, देखो ये नेगेटिव और ये नेगेटिव आपस में कट जाता है, तो नेगेटिव हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है, हमेशा ऋणात्मक पूर्णांक होता है अगर तीन ऋणात्मक पूर्णांकों या नेगेटिव इंटीजर्स को हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो बी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसने सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पे टू लिख दिया है। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है यहाँ पर, एक घन के कितने फलक होते हैं, how many faces does a cube have, cube के कितने फेसेस होते हैं, तो सिक्स फेसेस होते हैं। सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। एक घनाभ के कितने किनारे होते हैं, how many, देखो एक घनाभ के कितने किनारे होते हैं, how many edges does the cuboid है, क्यूबॉइड के कितने एजेस होते हैं, तो ट्वेल्व डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। दोनों में और दिया गया है, आप कोई भी कर सकते हैं। एक पूरक, एक कोण जो अपने पूरक कोण के बराबर होता है, the angle which have equal to complement, complement कितना होता है, नाइंटी डिग्री होता है। तो इस तरह का अगर एक एंगल बना है, देखो एक सेकंड, यहाँ पे हम इस तरह का एक एंगल बना है जो क्या है, पैंतालीस है, तो ये इसका क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री होगा, ये भी कितना हो जाएगा, पैंतालीस। तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पैंतालीस सॉरी पैंतालीस एंगल ऐसा है जो कि अपने कॉम्प्लीमेंट्री या पूरा कोण के इक्वल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हम साथ साथ में कर रहे हैं, अच्छे से आप समझ लीजिए। Two point zero sorry zero point two multiply zero point sixteen कितना होता है, देखो क्या कहा गया, टू और पॉइंट सिक्सटीन को हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो देखो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू आएगा, लेकिन यहाँ पे हमें पॉइंट्स हम काउंट करते हैं वन टू थ्री, तो थ्री के बाद हमें पॉइंट्स लगाना है, तो कितना हो जाएगा, पॉइंट थर्टी टू। तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसकी ओर में क्वेश्चन दिया गया है कि थ्री को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करना है, पॉइंट थ्री को पॉइंट फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करना है। जब मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, फोर्टी फाइव आएगा, लेकिन थ्री के बाद हमको पॉइंट लगाना है तो पॉइंट जीरो फोर्टी फाइव। तो देखो कहाँ पर है फर्स्ट आंसर, ए आंसर यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स क्वेश्चन में क्या कहा गया है, दिए गए ठोस को निम्न में से सामने का दृश्य क्या होगा। Which of the following in front view of the given solid. तो सामने से देखो अगर हम देखेंगे तो हमें ये दिखाई देगा, सामने से कहा, ऊपर से नहीं कहा, सामने से कहा, तो सी आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो एक सेकंड क्या कहा गया, एक रेखाखंड में कितने अंत बिंदु होते हैं। How many end point does a line segment. तो देखो लाइन सेगमेंट हम किसे काउंट करते हैं, जब हम लाइन इस तरह से खत्म कर देते हैं वो लाइन सेगमेंट होता है ए बी। तो कितने एंड पॉइंट होते हैं, टू एंड पॉइंट होते हैं इसके, ठीक है। इसके और में क्वेश्चन दिया गया है, एक किरण के कितने अंत बिंदु होते हैं। How many end point does a ray. Ray का क्या होता है, देखो एक ही पॉइंट फिक्स होता है लेकिन ये वाला पॉइंट फिक्स नहीं होता है, उसे हम रे कहते हैं। तो एक ही एंड इसका क्या होता है, फिक्स होता है, या एक ही एंड इसका क्या होता है, एंड पॉइंट होता है इसके पास में, रे के पास में। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से क्या दो बटे पांच को दर्शाता है। Which of the following represented two by five. तो टू बाय फाइव का मीनिंग होता है कि फाइव टोटल कॉलम फाइव हो और क्या हो, टू शेडेड हो। तो देखो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि हमें क्या दिखाई दे रहा है, टू बाय थ्री कौन सा पार्ट दिखाई दे रहा है, तो देखो यहाँ पे टू, ये टू पार्ट शेडेड है और बाकी थ्री पार्ट टोटल है। तो ये सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम यहाँ पे second and third case study है। प्रत्येक केस स्टडी आधारित प्रश्नों में पांच उपभाग है जिनमें आपको चार उपभाग हल करने हैं, प्रत्येक उपभाग दो अंक का है। देखो क्वेश्चन में क्या कहा गया है, two and three are case study based question, each are the based on the five subtract part sub part, attempt only four and out of five and each two marks. देखो क्या कहा गया, total five mark five question है, इसके अंदर फोर क्वेश्चन करने हैं। सेकंड और थर्ड केस स्टडी है। तो आइए देखते हैं क्या कहा गया है। राहुल एंड आदित्य पिकनिक पर गए, उनकी मां ने उन्हें पांच लीटर की बोतल दी। दोनों ने पिकनिक पर बहुत आनंद लिया। राहुल ने दो बटे भाग पानी पिया, आदित्य ने एक बटे भाग पानी पिया। बचा हुआ पानी एक दूसरे में ए, बाकी दूसरे बच्चों को दे दिया। तो देखो क्या क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, हमने इंग्लिश में भी रीड कर लेते हैं एक बारी। Rahul and Aditya went for a picnic, their mother gave a water bottle of five litre. Both of them enjoy the picnic. Rahul consume two point five two divided by five water and Aditya consume one बटे one divided by five fifth one fifth part of the water. They give remaining water to others. तो देखो हम यहाँ पे पहले इसको क्वेश्चंस निकाल लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चंस को रीड करेंगे। सबसे पहले हम बॉटल बना लेते हैं और इसके कितने टोटल कितने हैं, फाइव पार्ट कर देते हैं, है ना। ये देखो हमने किया one part, two part, three part, four part and fifth part, ठीक है। अब यहाँ पे राहुल ने कितना लिया था, देखो हम उसको ग्रीन कलर से कर देते हैं, कलर हम ये लेते हैं। ये राहुल ने किया टू बाय फाइव, ठीक है, यही कहा था ना। और क्या कहा था, जो आदित्य था उसने वन बाय फिफ्थ, ये एक पार्ट उसका कर दिया। अब ये रिमेनिंग है जो बाकी बच्चों को दे दिया। अब इसी के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। राहुल ने कितना पानी पिया, टोटल फाइव है, टू बाई फाइव तो कितना हो जाएगा टोटल, राहुल ने कितना पानी पिया, टू लीटर। फर्स्ट सेकंड, है ना, हम इस हर एक जो कॉलम है इसको वन मानते हैं, तो राहुल ने कितना पिया, one sorry two litre. Aditya ने कितना पानी पिया, आदित्य ने देखो कितना कॉलम फिल हुआ, एक कॉलम, तो सी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पानी का कितना भाग बाकी बच्चों को दिया था, कितना भाग बा, बाकी बच्चों को दिया, टोटल कितना था फाइव, टू पार्ट्स दिया ना, तो टू कितना होगा, टू बाय फाइव लीटर। देखो इजीली हमने एकदम इसको जैसे कि फ्रैक्शन में करके सॉल्व करके बहुत ही आसानी से क्वेश्चन हो गया, हमें ज़्यादा डीपली नहीं जाना पड़ा। अब देखो क्या कहा गया है आगे, राहुल ने आदित्य से कितना अधिक पानी पिया, राहुल ने कितना पिया, इसने दो पिया, इसने वन पिया, तो कितना लीटर ज्यादा पिया, वन लीटर। तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। How much more water did Rahul consume than Aditya, कितना लिया, वन लीटर। क्वेश्चन जो आगे वाले भी थे वो भी आप इंग्लिश में भी साथ में ही समझ लीजिएगा लीजिएगा बेटा। कितना पानी बाकी बच्चों ने पिया, how much water by consume by other student, कितना रह गया था, देखो ये तो राहुल ने ले लिया था, ग्रीन वाला आदित्य ने ले लिया था, तो टू लीटर। सी यहाँ पे ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अभी आप लोगों ने कर लिया होगा, हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन, सी जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इजी, एकदम इजी मेथड से मैंने आपको बता दिया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि थोड़ा इंटरेस्टिंग है और समझ में नहीं आ रहा है बच्चों को, इसीलिए करवाते हैं। आइए देखिए क्या कहा गया है। पानी के एक तालाब के अंदर, पानी के एक तालाब में अंदर की तरफ सीढ़ियां जा रही थी। इस तरह से एक बंदर सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पर बैठा था और वह नौवीं सीढ़ी पानी के अंदर जो है वो नौवीं नौ सीढ़ियां मतलब नौवीं पानी नौवीं सीढ़ी पर है। यदि वह छलांग लगाकर तीसरी तीन सीढ़ियां नीचे की ओर और अगली छलांग में दो सीढ़ियां ऊपर की ओर जाता है तो क्वेश्चन समझो क्या है। A water tank has step inside it. A monkey is sitting on the top step in the first step. The water is the ninth step. Water कहाँ तक है, नाइन्थ स्टेप तक है। He jump three step down and jump two step back up. अब देखो क्या कहा है, देखो मंकी है ना, क्या कर रहा है कि एक जो है कहाँ तालाब की तरफ बैठा है, स्टेयर्स है, नाइन स्टेयर्स है टोटल। तो वो क्या करता है, पहले पहली पे बैठा है और नौवीं पे पहुंचना है, लेकिन हुआ क्या, पहली पे तो वो तीन स्टेप नीचे जाता है, लेकिन उल्टी छलांग लेके दो स्टेप वापस आता है, फिर तीन नीचे जाता है, फिर दो ऊपर जाता है, फिर तीन नीचे जाता है, फिर दो ऊपर जाता है। अब इसी से रिलेटेड हमारे क्वेश्चन है। देखो क्या कहा गया है कि वह कितनी छलांग में पानी के स्तर पर पहुंच जाएगा। तो देखो इस तरह से हम बनाते हैं, one two three four five six seven, देखो ये हुई one two three four five six seven eight और ये नाइन स्टेप, ठीक है। अब देखो वो क्या कह रहा है कि पहले वो क्या जाता है, तीन पर जाता है, यहाँ से किस पे जाएगा, देखो यहाँ यहाँ से स्टार्ट करना था हमको, ये फर्स्ट करना था, तो यहाँ से जाता है, फिर टू पे आता है, फिर थ्री पे जाता है, फिर टू पे जाता है, फिर थ्री पे जाता है, फिर टू पे जाता है, इस तरह से वो कंटिन्यू जाता रहता है। तो अब जब मैंने इसको सॉल्व किया था तो टोटल उसको इलेवन स्टेप लगेंगे, क्योंकि वो छलांग लगाकर ऊपर की तरफ तो आ रहा है ना। How many jump will he reach the water level, तो वो देखो तीन नीचे जा रहा है तो दो ऊपर भी तो आ रहा है ना वापस, तो टोटल इलेवन स्टेप उसको लगेंगे नीचे तक पहुंचने के लिए। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, कितनी छलांग में वह सातवीं सीढ़ी तक पहुंचेगा, कितनी छलांगें लगानी पड़ेगी उसको, टोटल सेवन जंप्स लगाने पड़ेंगे जब वो सातवीं, पहले वाले में पहले से देखो ऊपर वाले को फर्स्ट मानना था जो मैंने नाइन मान लिया था ना, तो ये वन टू थ्री थे, तो टोटल उसको सेवन स्टेप लगाने पड़ेंगे सेवन स्टेप तक पहुंचने के लिए। थर्ड देखो, बंदर की छलांग निम्नलिखित में से किसके द्वारा दर्शाई जा सकती है? The jump of monkey can be represented by which of the following. किस, देखो क्या कर रहा था वो, थ्री पॉजिटिव था उसका, टू नेगेटिव था, तो ये वाला जहां पर है, यहाँ पर देखो थ्री पॉजिटिव और टू नेगेटिव, बी आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये थे तीन क्वेश्चन अभी पे आधारित। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है। पानी पीने के बाद वह वापस जाना चाहता है। इस कार्य में छलांग में चार सीढ़ी वह ऊपर की ओर और अगली छलांग में दो सीढ़ी नीचे की ओर आता है। कितनी छलांग में वह ऊपर की ओर सीढ़ी में पहुंच जाएगा? After drinking the water he wants to go back for the jump four step up and two step down in every move. In how many jump he will reach back top पे कब पहुंचेगा? देखो वापस वही वाली बात है, यहाँ से टोटल क्या है, ये स्टेप्स है। अब वो क्या कह रहा है कि वो चार तो ऊपर चढ़ता है, फिर वापस दो नीचे आता है, फिर चार ऊपर चढ़ता है, फिर दो नीचे आता है, फिर चार ऊपर चढ़ता है, फिर दो नीचे आता है, तो कितने स्टेप पे वो पहुंचेगा? तो टोटल स्टेप हो जाएंगे यहाँ पर सेवन। सेवन स्टेप पर क्या होगा, वो टोटल जो और टॉप वाली सीढ़ी थी उस पर पहुंचेगा। पहली छलांग में वह कितनी सीढ़ी पे पहुंचेगा? तो देखो पहली छलांग वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पे कंफ्यूजन ये है कि पहली छलांग कौन सी पूछ रहे हैं, at which step he will be first jump. जो फर्स्ट जंप उसने जब वो ऊपर से आ रहा था, हम ये भी मान सकते हैं या हम नीचे से मान सकते हैं। तो देखो जो पहले यहाँ थी, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ, तो पहली छलांग वो कहाँ पे था, फर्स्ट पे था, उसने थ्री की जंप लगाई थी, उसके अकॉर्डिंग तो क्वेश्चन में फोर्थ जो सी पार्ट है सही हो जाएगा। लेकिन अगर हम नीचे से काउंट करते हैं, देखो अब नीचे वाला काउंट करते हैं हम, क्योंकि इन्होंने क्लियर नहीं दिया तो यहाँ पे क्वेश्चन में जहाँ मिस्टेक होती है वहाँ पे बच्चों को ही फायदा होता है। तो देखो यहाँ से क्या हो गया, अब ये first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ठीक है, और ये नाइन्थ, तो नाइन्थ पे पहुंचा। अब वो देखो कहाँ पर है, अब उसने चार स्टेप लगाई यहाँ से, तो देखो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, अब वो फिफ्थ में आंसर आ रहा है अगर नीचे से बात करते हैं तो, क्योंकि इसने पहली स्टेप कहा है तो हम यहाँ पर चौथी जो फोर्थ आंसर है वही करेक्ट मान के चलेंगे, क्योंकि पहली छलांग उसकी ऊपर से नीचे आते वक्त थी, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे सेक्शन ए। सेक्शन बी के लिए हम दूसरा वीडियो बनाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। Thank you guys.